गोवा के Silly Souls cafe and bar मामले को लेकर सियासत फिर गर्मा गई है। Congress ने पहले आरोप लगाया कि बार का लाइसेंस लेने के लिए फर्जीवाड़ा किया गया है और ये सब केंद्रीय मंत्री के इशारे पर हुआ है। वहीं अब एक बार फिर Congress ने स्मृति ईरानी पर हमला बोला है और जीएसटी को लेकर सवाल उठाए हैं। देखिए ये रिपोर्ट। गोवा के Silly Souls cafe and bar मामले में केंद्रीय मंत्री स्मृति ईरानी विवादों के घेरे में घिरती जा रही हैं। वहीं अब एक बार फिर बार विवाद को लेकर Congress ने केंद्रीय मंत्री पर हमला बोला है। बुधवार को पार्टी ने जीएसटी नंबर को लेकर एक बार फिर ईरानी पर सवाल उठाए हैं। साथ ही इस बार गोवा के मुख्यमंत्री Pramod Sawant से भी बयान जारी करने की मांग की गई है। बता दें कि Congress के प्रवक्ता Girish Chodankar ने कहा कि इस बात में कोई शक नहीं है कि स्मृति ईरानी और उनका परिवार सिली सोल्स कैफे और बार चलाता है। वो यहाँ कुछ नहीं छिपा सकती हैं। ये एक ओपन एंड शट केस है। उन्हें झूठ बोलने की आदत है। इसके साथ ही उन्होंने आरोप लगाया कि सिली सोल्स में वही एड्रेस दर्ज है जो एटॉल फ़ूड एंड बेवरेजेस का है, जिसका संचालन ईरानी के पति करते हैं और कंपनी को मिला जीएसटी नंबर भी सिली सोल्स से मिलता जुलता है। दरअसल ये विवाद तब शुरू हुआ जब पाया गया कि सिली सोल्स के मालिकों ने एक मरे हुए व्यक्ति के नाम पर रेस्टोरेंट में शराब का लाइसेंस रिन्यू करा लिया। इसके चलते कारण बताओ नोटिस भी जारी किया गया था। जब Congress नेताओं ने अवैध बार चलाने के आरोप लगाए तो मामले में ईरानी और उनकी 18 वर्षीय बेटी का नाम सामने आया। हालाँकि केंद्रीय मंत्री ने इसे लेकर कोर्ट में मानहानि का मुकदमा भी दायर किया था, जिसके बाद Delhi High Court ने Congress नेता जयराम रमेश, पवन खेड़ा और नेता डिसूजा को इस मामले में किए गए ट्वीट डिलीट करने के निर्देश दिए थे। साथ ही चेतावनी भी दी थी कि 24 घंटों में ट्वीट डिलीट नहीं करने पर TWITTER उन्हें हटा देगा। dblive ki report.